त्यात्रा में विश्च किये थे कि हम इसे देखेंगे यह है ब्रह्म कमल जो की स्रीव जी को अर्पित किया जाता है महादियो जी के दर्सन हो गए अभी ना पास महीना गनेच जी की कोई मुर्ती है और साथ में ना हनुमान जी की भी मंदिर है वहाँ पे आप लोग को ले जाके दर्सन कराएंगे और सांती लिवल के मिल रहे हैं यहाँ पे दिखें यहाँ पे वो जलाए हुए अधिक तर जो तूरिष्ट होते ना वहाँ पे आते निया निलकंट महादियो मंदीर में दर्सन करके न वह आपस चले जाते यानि कि यहाँ पे जादा घुमते ने तो हम लोगों ने प्लान किया कि यहां के तीनों स्पोर्ट को कवर किया आप लोग को दिखा जाए अगर आप लोग निल कर लीजिगा तो चलिए हम हमारे जस्ट पीछे जो है निलकंट महादेव मंदीर अभी चलते हैं और आप लोग को दर्सन कराते हैं हर हर महादेव जैस्त्री कृष्णा मैं हूँ अभी महादेव की यात्रा पे मंदीर के बाहर निकलने से को तमाम पूजा पाठ के दुकाने वाले लोग जहां से आप परसाथ करीद के महादेव जी को चड़ावा चड़ा सकते हैं हम चल रहें बाहर की तरफ और यहां से आपको टेक्सिस्टेंड मिल जाता है उपर पही लोग को बस छोड़ती है और कि करावड हो जाएगी बहुत सारे पब्लिक आते हैं लेकिन अभी भी रिसी केस में बहुत क्रावड हो गया है और बहुत पब्लिक आ रही है रिकार्ड तोड़ देगी यह कहलो बहुत सारे लोग आने वाले हैं चलिए महादेव की यादरा कंटिन्यू करते हैं हर हर जैबोले आदे धन्यवाद आसिरवाद के लिए पाइली पहुच चुक है सडकों पर करें अधर प्रवेयर द्वार है महादेव जी का निलकंड महादेव जी का यहां से आप अंदर कुसेंगे और महादेव जी का दर्सन करेंगे हम आए पैंदल याद्रा करके यह बड़े बड़े पहाड़ी तीन चार बड़े बड़े पहाड़ी को पार करते हुए झालि पाइनली आज महादेव जी का दर्सन हो गय, चलेए, सबसे पहले चलते हैं, अनुमान जी का दर्सन करने के लिए चलेए यह महादेव मंदिर के मेजदी के उसके आजू-आजू में जो दुखाने हैं वो सब चीजे हैं देख सकते तमाम परसाद दुखाने यह सब मिलें आप जय हर्मान ग्यानि भून सागे मीन इसाद्ल हास्पतल वाला सुएदा कोड़ी उत्राकंट कर देखो हमारे उल्त्राकंड का प्यार यह पता नहीं क्या बोलते हैं इसको हमारे बज़िया बोलते हैं या पकोड़े बोलते हैं कि अद्र हम लोगों ले चाय प्यक्रा यात्रा करें हनुमान जी के हम लोगों रॉडवी दencer से हमान मंदें और आप में अगा सांफोन ayr juic में लिदॡरे हम थत्रों घी हम दिखत होजोतें जाए आँ सबसेտने मों हानुमान ना आत् awakening करे हुए यह सब भीक्री हम लोगों ने रात में इतना रात में पहुंचे ना हमको रोड़ी ने दिखाई दे रहा था दुकान कहां से दिखता हुए खड़ी चड़ाई हमारी ना सुरू हो चुकी है नाज दिख मैं यह हनुमान मंदिर उसके बाद चार से चार किलोमेटर बोल रहे हैं अपने जिल्मिल घुपा और पास महीं गनेश मंदिर गने से उनका भी दर्शन कराएंगे उत्रागंड की नई शुबा में अम नई जगे घुम रहे हैं बहुत अच्छे लग रही है है यह रही है देज रश्ते ना दोस्तों जम लोगों ने पहेंदर लियात्रा करके आये थे वहां प्याटेज करता हो गई वाले काल भेरावनात एवं महाकाली मंदिर दर्शन करें निलकंट याता पून करें जय हनुमान यान गुन सागर यहां से कड़ी चड़ाई है जद दखडी चड़ाई है जब दोड़ाई है जब दोड़ाई है फूल का क्या नाम है बाबाजी ब्रह्म कमल और जो केदारनात मंदिर में जो होता है वह मंदिर क्या सब्सक्राइब पाड़ों में जोगता है अच्छा उसी का यह बड़ा रूप है अरे वाह आज किसमत से दिख गया मतलब भोले नाज जी को चड़ावा किया जाता इसको का पहुदा देखा ता साक्चत धरसन हो गए अच्छा कि क्या बात है प्रम अच्छा दर्सन कर लिजए यह ब्यौमकमाल अच्छा इसके सुगंद से तोड़ा बेवसी जैसा लगता है यह ब्रम कमल जो की सीव जी को अर्पित किया जाता है और इसका जो पेड़े दोस्तों जी देखो बहुत बड़ा सा पेड़े यहां पर बाबाजी ना उस पुस्पो को तोड़ रहे है आसानी से नहीं मिलती है आज हमारे किस्मत में था तब यह दिखिए महादेव मंदीर से दर्शन करके महा बली हनुमान जी की दर्शन करने जा रहे तो रास्ते में दिखा यह बहुती रस्म फूल ब्रह्म कमल जो केडारनात के पाड़ियों में छोटे-छोटे वाले मिलते हैं यहां लोगों नहीं देखिए हमारा किस्मत में यह दिखा यह वास्तिकता में देखा जाना दोस्तों यह बहुत कम लोगों को नसीब होती है जब देखना है ना इसको सुंगिये नहीं नहीं तो आप ब्योस हो सकते हैं टर्च मत किज़े बलेक हो जाती है है ना यह सिव जी का सबसे प्रिय फू स Всем Himad 2 देखने जाले हैं अम निखलने सफ पहले के दारनाथ आत्रा में वीच किये थे कि हमें मिसे देखेंगे अज निलकंड मादेव ने पूरा-कर ली इसे देखने के लिए नहीं तो हमें वासु की ताल सज जट जाना पड़ता साइधिस देखने कि वही कह रहा हु ना बाबा जी वहीं पर माने देखा था वी वीडियो में बाबा जी इस इस मंदिर में किन को चड़ते हैं नुमान जी को बाबा को माता को अच्छाव भी मंदिर से आरो पर आ खाल जा चलो चली है है अच्छव जरी में को आप लइन है जया प्यारा लग रहा है हनुमान जी के पार जैसे जैसे नच्दिक में जा रहे है सब्सक्राइब दर्सन करूँगा उसके बाद वासू की ताल की ट्रेक करूंग पारिक द्रेक्रने पार मुझे देखने को बिलागा ब्रह्मा कमा जो कि एक चमतकारिक फूल होता है आज गर से मैं सोचके निकला था लेकिन महादेव किरपा से निलकंट महादेव जी किरपा से ब्रह्म कमल मुझे इतने बड़े-बड़े विशाल पेड़ों के साथ दिख गया महादेव का किरपा है ऐसा लगता है जब भी हम यात्रा में निकलते महादेव जी का तो महादेव जी ना पूरा रस्ते खोल देते हैं आप निकलो तो सहीं पूरा चीजें जो आपको ज्यादा मुहनत ने करना पड़ते हैं यह प्रवेश द्वार दर से जाना है जिल्मिल गूपा हम में लोग चलिए अनुमान जी का दर्शन कर ली हम लोग अभी जा रहें जिल्मिल गूपा की तरफ जो कि महादेव मंदीर जस्प नीचे है उसी के ऊपर हमारा जो है अनुमान मंदीर है अनुमान जी का दर्शन करना है अभी हम लोग को चार किलो मूटर जो है ट्रेक करके जाना है और पूर दूर जाना है कम चार किलो मेटर हाड़ों पर खूपसुरत मौर की आवाज आ रही है हाम होटल है यहां पर बने हुए है यात्रा के दोरा ने सभी चीजे रोनक में रहती है दाल उनब बैटके चावाल कड़ी दाल यानि कि नास्ते पाई सब करते हैं इक बिल्कुल सविरान पड़ा हुए छोटे-छोटे कुटिया दिखेंगे और यह वल्ण ऊहद के दिखेंगे और इसी रस्ते से होते हैं आप लोग को माता का आहाँ ऐती-घर्षन करने को मिलेंगे गनेस गूपा का दर्सन करने मिलेंगे जिल्मिल गुपा के दर्सन करने मिलेंगे पुरा पैंदल चलके दिखा रहे हैं आप लोग ताकि आप आसानी से निलकंट महादेव मंदिर में दर्सन करने आ रहे हो तो पैंदल यात्रा करके आराम से जो है दर्सन कर सकते हैं, बाइक भी लेके आ सकते हैं बाई यादा दो तक जो है अब खड़ी करनी पड़ेगी उसके बाद जो है पहंदल यात्रा करनी पड़ेगी देखिए देवता मंदिर यह देखिए प्रेश द्वार बना हुआ है और लिखा हुआ है मापरवती मंदिर चाने का मार्क तो चले इस तरीके से यह उचे नीचे टूटे फुटे रोट से उते चल रहे और आपका गने जंगल पहाडों के बीच में बसा हुआ है माता पारवती मंदिर और रोड देख रहे हैं किस त पर के रस्ते बने हुए माता पारवती के दर्शन करने के लिए नीचे और एक मंदिर है यहां पर देख सकते हैं काली मा की मोर्ती जैसे दिखुरिए हो सकता हम काली मा की मोर्ती हो देखुरा पाड़ी चड़ाई जो ऐसे होती है बड़े खड़ाई चड़ाई ट्रेक करना इतना आसान नहीं है करनी पड़ेंगी बहुत ज्यादा थखान होती है किस तरीके से उत्रा खंडियों के जीवन होते होंगे आप इस रोट को देखके यंदाजा लगा सकते होंगे इधरी से यह पर गाड़ी सुविदा तो नहीं है गाड़ी नीचे ही छोड़ती होगी समाने यहां से तो आपके खंडोस होई उठाके ले जाना पड़ेगा अब बुनेस्वरी कितना सा टार नहीं यहां पर छोटे छोटे चोटे तर बजलता वह दिख रहा है लकडियों से बना हुआ नेचरल मेड़ तरह खड़ने में पारवती मंदिर पहुचने से पहले आपको यहां पर तमाम पूजा पाठ के दुखाने दिखेंगी यहां से आप प्रसाद करित के चड़वा सकते हैं कि사से एक इसा माता बुने स्वरी शिद्धिडर्पीट मंधिर पार्वेति का दर्शन करने के लिए पहुंच चुके गुपा की तरफ तमाम परसादों के दुकान मिल जाएंगी आप माता पारवतिगा दर्शन करने ले खरीश सकते हैं और चड़ावा चड़ा सकते हैं